Hello everyone, Learnaculous classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास के एजेंडा की बात करें तो हम लोग आज क्लास नाइन के mathematics NCERT chapter one प्रश्नावली वन दशमलव चार के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एवं कॉन्सेप्ट तथा फॉर्मूले के माध्यम से। जो हमने पिछले क्लास में इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट एवं फॉर्मूले को देखे, यदि आपने अध्याय वन number system के परिचय Introduction के कॉन्सेप्ट एवं फॉर्मूले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, आपको इस चैप्टर के कॉन्सेप्ट एवं फॉर्मूले के वीडियोस के लिंक मिल जाएगी। आप पहले उस वीडियोस को देखें और जिन्होंने देख लिया है उनके लिए ये क्लास कंटिन्यू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तरोत्तर आवर्धन करके संख्या रेखा पर तीन दशमलव सात छः पाँच को देखिए। ये कह रहा है कि संख्या रेखा पर जूम करके या उसको और भी परिशुद्ध देखिए। तो चलिए हम लोग देखते हैं। और ये क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है। यदि एग्जाम में ये क्वेश्चन आपका आता है तो आप जिस तरह मैं लिख दे रहा हूँ सेम टू सेम आप उसे वहाँ पे लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और आपको हंड्रेड टू हंड्रेड मार्क्स मिलेंगे। ओके, लैंग्वेज में हमको लिखना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि तीन और चार के बीच तीन दशमलव सात छः पाँच स्थित है, यानी कि हम देखते हैं कि जो ये नंबर हमारा है तीन दशमलव सात छः पाँच वो किसके किसके बीच स्थित है, तीन और चार के बीच। संख्या रेखा में तीन और चार के बीच में ये नंबर स्थित है, ये हम देखते हैं। ओके, फिर सेकंड में लिखना है, सेकंड पॉइंट में अगले चरण में हम तीन दशमलव सात सौ पाँच का तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच में स्थान निर्धारित करते हैं। यानी ये जो हमारा नंबर है तीन दशमलव सात सौ पाँच, ये किसके किसके बीच अब है, तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच में संख्या रेखा में। पहले था तीन दशमलव तीन और चार के बीच, अब तीन और चार के बीच को जरा सा जूम किए तो किसके किसके बीच आया, तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच। अब फिर हम लोग तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ को दस बराबर भाग में बांटेंगे और फिर हम लोग देखेंगे कि तीन दशमलव सात सौ पाँच कहाँ पे स्थित है संख्या रेखा पर। ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग फिर देखते हैं। निरूपण को और अधिक परिशुद्ध रूप से देखने के लिए हम वास्तविक रेखा के इस भाग को दस बराबर भागों में बांट देते हैं और आवर्धन शीशे से यह देखते हैं कि तीन दशमलव सात छः और तीन दशमलव सात सात के बीच तीन दशमलव सात सौ पाँच स्थित है। यानी कि हम लोग जो देख रहे हैं जूम संख्या रेखा पर जूम करके, तो वो जो है हमारा किसके किसके बीच है, तीन दशमलव सात छः और तीन दशमलव सात सात के बीच में हमारा ये संख्या स्थित है। अब इसको हम लोग फिर दस बराबर भाग में बांटेंगे और हम लोग देखेंगे कि तीन दशमलव सात छः पाँच कहाँ स्थित है। तो नेक्स्ट पॉइंट है, तीन दशमलव सात छः पाँच को और अधिक परिशुद्ध रूप से देखने के लिए, यानी कि और अच्छे से देखने के लिए हम लोग फिर से जूम करते हैं और तीन दशमलव सात छः और तीन दशमलव सात सात को हम लोग दस बराबर भाग में बांटेंगे, ठीक है, के बीच, के बीच भाग को पुनः दस बराबर भागों में बांट देते हैं और तीन दशमलव सात सौ पाँच के निरूपण को देखते हैं। हम लोग सबसे पहले तीन और चार को दस बराबर भाग में बांटे, तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ को दस बराबर भागों में बांटे। उसके बीच में फिर क्या आया, तीन दशमलव सात छः और तीन दशमलव सात सात, इसको दस बराबर भागों में बांटे। अब जब इसको दस बराबर में भागे तो हम लोग का ये संख्या नजर आया कि कहाँ पे हमारा निरूपण है तीन दशमलव सात छः पाँच। क्लियर है? तो संख्या रेखा में किस प्रकार निरूपण हुआ पता चला। अब ये तो हमारा लैंग्वेज हुआ जो कि हम लोग अधिक क्वेश्चन पेपर पे आता है, तो हम लोग पिक्टोरियल के साथ यानी संख्या रेखा के साथ हम लोग इस चीज़ को लिखना पड़ेगा। ओके, तो अब हम लोग देखते हैं कि पिक्टोरियल कैसे बनाएंगे, कि संख्या रेखा पर किस तरह हम लोग दिखाएंगे। ओके, ये तो लैंग्वेज हुआ। अब चलते हैं हम लोग संख्या रेखा पर कि किस तरह हम लोग सॉल्व करेंगे संख्या रेखा के क्वेश्चंस को। ओके, अब संख्या रेखा हम लोग लेते हैं। संख्या रेखा के बाद हम लोग दस बराबर भागों में बांटेंगे, ठीक है। इसी तरह हम लोग फिर नंबर नॉमिनेट करेंगे, किस तरह कहाँ पे नंबर होना चाहिए और किस तरह से हम लोग जूम करके देखते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं, संख्या रेखा लिए दस बराबर भाग में बांटें, किसको किसको, सबसे पहले तीन और चार को दस बराबर भाग में बांटे। उसके बाद हम लोग इसका ये किए कि तीन से चार तक किस तरह से दस बराबर भागों में बांटें और इसके बीच के संख्या क्या क्या है। ये तो तीन और चार के बीच तो अनंत संख्या होती है ना, लेकिन तीन और चार के बीच में सटीक कौन कौन से संख्या होती है वो देखते हैं। तो सबसे पहले 3.0 को हम लोग तीन भी बोलते हैं, 3.0 बोलते हैं। अब जो हमारा दशमलव के बाद है वो हमारा चेंज होते जाता है one two three four five करके। ओके, तो तीन दशमलव जीरो, तीन दशमलव एक, तीन दशमलव दो, तीन दशमलव तीन, तीन दशमलव चार, तीन दशमलव पाँच, तीन दशमलव छः, तीन दशमलव सात, तीन दशमलव आठ, तीन दशमलव नौ। अब ये जो नौ है ये कन्वर्ट हो जाता है किस पे, चार पे, I mean three के जगह फोर हो जाएगा, मीन्स फोर पॉइंट जीरो यानी चार दशमलव जीरो। ओके, अब अब हम लोग अनंत संख्या हम लोग क्यों बोलते हैं, तीन और चार के बीच में अनंत संख्या क्यों होती है, इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये तो सबसे सटीक है, तीन और चार के बीच का दूरी मीन्स दस बराबर भाग से हम लोग पहुंच सकते हैं। अब तीन दशमलव एक और तीन दशमलव दो को भी हम लोग आने के लिए दस बराबर भाग में बांट सकते हैं, फिर यदि उसको दस बराबर बांटते हैं, फिर दो संख्या लेते हैं तो फिर उसको दस बराबर भागों में बांट सकते हैं। इस तरह कर करके हम लोग न जाने कितने बार हम लोग कर सकते हैं, मीन्स अनंत बार कर सकते हैं। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि तीन और चार के बीच में अनंत संख्याएं होती हैं। ओके, तो नेक्स्ट हम लोग अब जूम करते हैं, लेकिन हमारा जो उत्तरोत्तर आवर्धन करके हम लोग जो देख रहे हैं तीन दशमलव सात छः पाँच को देखना है, हम लोग को रिप्रेजेंट करना है।
तो हम लोग को ये पता चल गया तो तीन दशमलव सात देखना है, तीन दशमलव सात के सात और तीन दशमलव आठ के बीच में ही ये संख्या होगी, यानी कि तीन दशमलव सात और तीन दशमलव आठ के बीच में ही ये संख्या होगी। तो अब ये दोनों को हम लोग जूम करते हैं, ओके। तो फिर से संख्या रेखा लेते हैं और दस बराबर भागों में बांटेंगे किसको, तीन दशमलव सात को और तीन दशमलव आठ तक, कि हम लोग दस बराबर भागों में बांट दिए। अब किस तरह कन्वर्ट होगा हमारा, तीन दशमलव सात, तो फिर से हम लोग दशमलव के बाद जीरो लेंगे और फिर इसको जीरो से वन टू थ्री फोर करके टेन टाइम हम लोग चेंज करेंगे, okay. Three point seven one, three point seven two, three point seven three, three point seven four, three point seven five, three point seven six, three point seven seven, three point seven eight, three point seven nine and three point eight zero. Means हम लोग थ्री पॉइंट सेवन और थ्री पॉइंट एट तक आने के लिए, थ्री पॉइंट सेवन से थ्री पॉइंट एट तक आने के लिए हम लोग दस बराबर भागों में बांटे और हम लोग यहाँ तक पहुँचे। अब ये संख्या फिर से हम लोग देखेंगे कि कहाँ से किसके किसके बीच लाई करने वाला है, ठीक है। तो 3.76 यानी कि 3.76 यहाँ है हमारा, तो ये संख्या और ये संख्या के बीच में हम लोग का ये नंबर कहीं ना कहीं दिखने वाला है। तो फिर से हम लोग अब 3.76 और 3.77 को जूम करेंगे, ओके। फिर से एक संख्या रेखा लेंगे और हम लोग फिर दस बराबर भागों में बांटेंगे किसके किसके बीच, 3.7 और 3.77 के बीच, 3.76 और 3.77 के बीच, ओके। अब हम लोग फिर से किस तरह करेंगे, 3.760 यानी कि यहाँ पे हर बार जीरो आ रहा है, ओके। यहाँ पे भी जीरो आया, यहाँ पे भी जीरो आया दशमलव के बाद, ओके। तो अब हम लोग इसी को फिर से कन्वर्ट करेंगे वन टू थ्री कर करके, तो फिर से 3.761, 3.762, 3.763, 3.764, 3.765। ये देखिए हमारा संख्या यहाँ पे दिख रहा है कि ये जो निरूपण करने बोला है ये हमारा यही संख्या है और यहाँ पे लाई कर रहा है, मीन्स किस किस के बीच, 3.76 और 3.77 के बीच में यहाँ पे लाई कर रहा है। लेकिन फिर हम लोग आगे देखते हैं क्या है, 3.766, 3.767, 3.768, 3.769 एंड 3.770, ओके। तो ये हमारा तीनों हम लोग को पिक्टोरियल बना लेना है। पिछले स्लाइड में देखे कि जो लैंग्वेज हम लिखे थे सेम लैंग्वेज हम लोग को लिख देना है। यदि ये फाइव मार्क्स का रहा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपको फाइव मार्क्स ही मिलेंगे, आपको एक भी मार्क्स काटा नहीं जाएगा। बशर्ते आप इसे सटीक रूप से और अच्छे से ड्रॉ कर दें और दिखा दें स्केल वगैरह से, ओके। तो ये हमारा रहा और यहाँ पे आप घेरा कर दें ताकि ये पता चले कि यहाँ पे हम लोग जूम किए हैं और ये हमारा आंसर रहा है, ठीक है। तो इस तरह करके हम लोग यहाँ पे दिखा सकते हैं कि 3.76 और 3.77 के बीच में हमारा 3.765 लाई कर रहा है, मीन्स रिप्रेजेंट कर रहा है, ओके। तो ये पता चल गया हम लोग कैसे करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर इसी तरह हम लोग को लिखना है यदि एग्जाम में आए तो, और समझने के लिए द बेस्ट क्वेश्चन है कि हम लोग संख्या रेखा में अनंत जो देखते हैं कि दो नंबर के बीच अनंत नंबर्स होते हैं वो किस प्रकार हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एक्चुअली में वही दिखा कहना चाह रही है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम लोग देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरा क्वेश्चन, चार दशमलव स्थानों तक, चार दशमलव स्थानों तक संख्या रेखा पर 4.26 को देखिए। ये बोल रहा है चार दशमलव स्थानों तक 4.26 को देखिए, यानी कि हमारा जो 4.26 है ऊपर में देखिए आपका बार है, इट मीन्स ये 26 26 26 ये तो बढ़ता ही जाएगा, ओके, इन्फिनाइट टाइम्स तक, क्लियर है। तो हम लोग को बोला चार दशमलव स्थानों तक देखिए, यानी कि चार दशमलव स्थान यहीं तक है, यानी कि 4.2626 यहीं तक देखना है, यानी कि हम लोग को देखना है 4.2626 तक ही, ओके, क्लियर है। चलिए हम लोग अब देखते हैं कि किस तरह हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। सेम क्वेश्चन है प्रीवियस क्वेश्चन जैसा ही, हम लोग वही हम लोग लैंग्वेज लिखने वाले हैं सेम टू सेम, और उसी तरह हम लोग रिप्रेजेंटेशन करने वाले हैं, ओके। तो चलिए हम लोग देखते हैं उत्तर। सबसे पहले हम यह देखते हैं कि चार और पाँच के बीच में ये संख्या है। क्लियर है कि हम लोग चार और पाँच के बीच में ही हैं, क्योंकि चार के बाद हमारा एक दशमलव है और ये पाँच नहीं है, मीन्स चार दशमलव के बाद ही है, मीन्स पाँच से पहले है। क्लियर है। तो हम लोग ये देखते हैं, मीन्स संख्या रेखा में हम लोग चार और पाँच को दस बराबर भाग में सबसे पहले बांटेंगे, ओके। अगले चरण में हम 4.2626 का 4.2 और 4.3 के बीच स्थान निर्धारित करते हैं। क्लियर तो दिख ही रहा है कि 4 के बाद क्या है 2, तो 2 के है तो 4.2 और 4.3 के बीच में ही होगा, यानी कि 4.2 और 4.3 के बीच में ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, निरूपण को और अधिक परिशुद्ध रूप से देखने के लिए हम वास्तविक रेखा के इस भाग को 10 बराबर भाग में बांट देते हैं, यानी कि 4.2 और 4.3 को दो संख्या रेखा पे बांट देंगे, ओके। आवर्धन शीशे से यह देखते हैं कि 4.6 और 4.27, 4.26 और 4.27 के बीच में 4.26 स्थित है, सही है, क्योंकि 26 है, 26 के बाद हमारा क्या आएगा 4.27, तो फिर 2 आ रहा है, मीन्स उसके पहले होगा, यानी कि 4.27 के बीच में ही होगा। 4.26 और 4.27 के बीच में ही ये संख्या कहीं ना कहीं लाई करेगा, ओके। अब नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग देखते हैं निरूपण को और अधिक परिशुद्ध रूप से देखने के लिए, यानी कि जो हम लोग निरूपित कर रहे हैं और अच्छे से देखने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं 4.26 और 4.27 के बीच पुनः हम लोग 10 बराबर भाग में बांटेंगे, ओके। 4.26 और 4.27 को पुनः हम लोग दो बराबर भाग में बांटेंगे। तो हम लोग क्या देखते हैं कि 4.262 और 4.263 के बीच में हमारा ये संख्या लाई कर रहा है, तो ये संख्या को हम लोग फिर से 10 बराबर भागों में बांटेंगे, यानी कि किस किस के बीच 10 बराबर भागों में बांटेंगे, 4.262 और 4.263, ओके। तो फिर हम नेक्स्ट लैंग्वेज में लिखेंगे कि 4.262 और अधिक परिशुद्ध रूप से देखने के लिए, यानी कि इस संख्या को फिर से और अच्छे से देखने के लिए हम लोग 4.262 और 4.263 के बीच में फिर 10 बराबर भागों में बांटेंगे, ओके।
और हम लोग देखते हैं जब बांटेंगे तो हमारा ये संख्या दिख जाएगा कि हमारा कहाँ पे है, चार दशमलव टू सिक्स टू सिक्स कहाँ पे, वो हम लोग संख्या रेखा में इसको निरूपित कर देंगे, मीन्स देख लेंगे कि इसके इसके बीच में है। क्लियर है? तो चलिए हम लोग संख्या रेखा में सेम चीज़ को हम लोग देखते हैं कि कैसे है एक्चुअली में। ओके, तो उससे संख्या रेखा है, जिस तरह हम लोग प्रीवियस क्वेश्चन में देखें उसी तरह हम लोग को कभी क्वेश्चन पेपर पे आता है ये क्वेश्चन आपको, तो लैंग्वेज में आपको लिखना है, फिर निरूपण करके आपको दिखा देना है संख्या रेखा पर। क्लियर है? तो फिर नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग निरूपण करके देखते हैं। संख्या रेखा लेंगे, ठीक है, किसके किसके बीच, चार और पाँच के बीच में दस बराबर संख्या में हम लोग बांट देंगे। 4.0, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, 4.6, 4.7, 4.8, 4.9 एंड 5.0। और फिर किसके इसके बीच में लेंगे, 4.2626 था, क्या था, 4.2626। तो अब 4 और 4 और 5 के बीच में हमारी संख्या आ गया 4.2 अब लेंगे तो 4.2 लेंगे, कहाँ है, यहाँ पे 4.2 और 4.3 के बीच में हम लोग 10 बराबर भागों में बांटेंगे। क्लियर है? संख्या रेखा फिर से क्लियर छापेंगे हम लोग, आई मीन ड्रॉ करेंगे कॉपी पे, और हम लोग 4.2 और 4.3 के बीच में बस दस बराबर में भाग दिए। फिर से हम लोग इसको लिखेंगे 4.20, 4.21, क्योंकि ये देखिए 4.2 है, फिर जीरो हम लोग लिए, फिर ये जीरो हमारा चेंज होते जा रहा है, जीरो के बाद एक, फिर 4.22, फिर 4.23, इस तरह कर करके हम लोग कहाँ तक 4.30 तक जाएगा। ओके, तो ये हमारा 4.30। अब किसके किसके बीच लेंगे, फिर यहाँ पे आया 4.26, तो 4.26 कहाँ है, 4.26 यहाँ पे है और 4.27 यहाँ पे है। तो इस ये दोनों के बीच में हम लोग का फिर से संख्या रेखा में हम लोग 10 बराबर भागों में बांटेंगे। ओके, 4.26 और 4.27, तो 4.260, 4.261, 4.262, 4.263, 4.64, 4.265, 4.266, 4.267, 4.268, 4.269 एंड 4.270। अब अब क्या बोल रहा है कि निरूपण को और अच्छे से परिशुद्ध रूप से देखने के लिए हम लोग फोर हम लोग क्या बोलते हैं 4.262 और 4.263 के बीच में फिर से हम लोग 10 बराबर भागों में इसको बांटेंगे, क्योंकि इसी के बीच में तो ये नंबर लाई करेगी ना। ओके, क्योंकि यही नंबर यहाँ पे दिख रहा है 4.262, 4.262 यहाँ तक, उसके बाद ये दिख रहा है, मीन्स इसके और इस अंक के बीच में ही वो संख्या लाई करेगी 4.2626। ओके, फिर से हम लोग 10 बराबर भागे बांटेंगे 4.262 और 4.263, 4.2 दशमलव फोर दशमलव टू सिक्स थ्री, ओके, चार दशमलव दो छः दो जीरो, चार दशमलव दो छः दो एक, चार दशमलव दो छः दो दो, चार दशमलव दो छः दो तीन, चार दशमलव दो छः दो चार, चार दशमलव दो छः दो पाँच, और ये रहा हमारा निरूपण, मीन्स ये हमारा जो हम लोग खोजने चले थे ये मिल गया 4.2626। ओके, तो यहाँ पे हम लोग का लाई ये कर रहा है, क्लियर है। अब हम लोग नेक्स्ट लेकिन ड्रॉ कर देना है हम लोग को और लिख देना है आगे तक, ओके, ताकि और भी अच्छा से रहे। और हम लोग को यहाँ पे गोल करके दिखा देना है पेपर पे कि ये हमारा परिशुद्ध रूप से हम यहाँ पे देखें निरूपण कर दिए संख्या रेखा पर कि चार दशमलव दो छः दो छः कहाँ पे है। ओके, तो ये दोनों क्वेश्चन इस तरह हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत यहाँ तक? यहाँ पे हम लोग को इस तरह गोल करके और इस तरह निरूपण करके दिखा देना है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। हम लोग प्रश्नावली 1.4 को देख चुके हैं और हम लोग समझ चुके हैं। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। और हम लोग नेक्स्ट डे देखते हैं 1.5। ओके, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।